Welcome to LEARNINGTUBE channel. पहला क्वेश्चन, ए और बी एक साथ मिलकर काम करते हुए नौ बट्टा दो दिन में करता है काम, यानी ए प्लस बी मिलकर उस काम को कितना दिन करता है, चार दूना आठ एक नौ बट्टा दो दिन में काम करता है। और बी सी कितना दिन काम करता है, बी प्लस सी मिलकर तीन घंटा में काम करता है। और सी प्लस ए मिलकर कितना घंटा में काम करता है, ये चार दूना आठ एक नौ बट्टा चार घंटा में काम करता है। यदि वो तीनों कार्य को काम करे तो वो कितना दिन में काम समाप्त होगा। अगर हम इस तीनों को जोड़ेंगे तो दो बार ए आ जा रहा है, दो बार बी आ जा रहा है और दो बार सी आ जा रहा है। तो अगर हम दो कॉमन लेंगे तो यहाँ पे A plus B plus C होगा। और टाइम एंड वर्क में जोड़ने का क्या नियम होता है, वन बाय में करके जोड़ते हैं, यानी वन बट्टा नौ, और ये जो नीचे दो लिखेंगे ये दो ऊपर चला जाएगा, प्लस एक बट्टा तीन प्लस चार बट्टा नौ, यानी एक बट्टा नौ बट्टा चार लिखेंगे तो चार ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, नौ एलसीएम ले लेंगे तो ये नौ दो आ जाएगा, अब प्लस तीन तीन नौ तीन प्लस चार यानी तीन दो पाँच चार नौ, यानी नौ बट्टा नौ कितना आ गया, एक आ गया। अब ये दो कट के उधर जाएगा, ये दो कट ये दो अगर हम काटेंगे तो ये वन बाय टू हो जाएगा। इसका मतलब A plus B plus C जो है कितनी देर में काम करेगा, ये दो घंटा में काम करेगा। यानी इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एक बट्टा दो आया, फिर उसको हम उलट देते हैं तो दो घंटा में प्लस बी प्लस सी काम करेगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, जिससे पी और क्यू एक टंकी को क्रमशः दस घंटा और बारह घंटा में पूरा भर सकते हैं, यानी पी दस घंटा में भरता है, ये भरने वाला है, क्यू भी बारह घंटा में भरता है, ये दोनों भरने वाला टंकी है, और सी जो है एक अनल सी वो छः घंटा में खाली कर देता है, यानी ये खाली करने वाला टंकी है। तो यदि तीनों मिलकर एक साथ सात बजे चालू हो जाए तो चौ-, चौथाई टंकी कितने समय में भरेगा, यानी जब ये तीनों मिलकर काम करेगा P plus Q plus C, तब कितना दिन में काम समाप्त होगा, एक बट्टा दस प्लस एक बट्टा बारह माइनस एक बट्टा छः, खाली करने वाला टंकी में हम माइनस लगाते हैं। अगर हम यहाँ से एलसीएम कितना ले लें, साठ ले लें, तो यानी छः प्लस पाँच माइनस दस यानी एक बट्टा सात, यानी जो P plus Q plus R C अगर काम करेगा तो टोटल काम को कितना देर में करेगा, एक बट्टा साठ है, यानी साठ घंटा में कर देगा। लेकिन यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, चौथाई टंकी भरने में कितना समय लगेगा, यानी अगर चौथाई टंकी भरना है तो साठ का एक बट्टा चार कितना होता है, पंद्रह घंटा, यानी पंद्रह घंटा में एक चौथाई टंकी भर जाएगा। यानी अगर सात बजे चालू हुआ, सात बजे चालू हुआ और पंद्रह घंटा में टंकी भरेगा तो इसका मतलब बाईस बजे टंकी भर जाएगा। बाईस बजे बोले तो बारह, बारह से दस आगे है, यानी दस बजे रात्रि को टंकी भर जाएगा, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
नेक्स्ट आते हैं, ए बी मिलकर एक कार्य को ग्यारह बट्टा उन्नीस भाग कर सकता है, उतने ही समय में बी सी मिलकर चौदह बट्टा उन्नीस काम कर सकता है। तो ए बी सी इस कार्य को कित ए बी सी के कार्य का अनुपात ज्ञात करें। देखिए ए बी सी का अनुपात निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है। तो यहाँ पे ग्यारह बट्टा उन्नीस है और यहाँ पे चौदह बट्टा उन्नीस है, तो हम क्या करते हैं, टोटल काम जो है, टोटल काम उन्नीस मान लेते हैं, क्योंकि यहाँ भी चौदह बट्टा उन्नीस है और यहाँ ग्यारह बट्टा उन्नीस है, तो हम क्या किए, टोटल काम को उन्नीस मान लिए। अगर टोटल काम को उन्नीस माने और ए प्लस बी ग्यारह बट्टा उन्नीस काम कर दिया, यानी ए प्लस बी जो है अगर ग्यारह बट्टा उन्नीस काम किया, इसका मतलब उन्नीस में से ग्यारह काम ए प्लस बी किया, तो सी कितना करेगा, आठ बट्टा उन्नीस, यानी आठ काम कर देगा। अगर बी प्लस सी चौदह बट्टा उन्नीस किया, यानी बी प्लस सी अगर उन्नीस में से चौदह काम किया, उन्नीस में से चौदह, तो ए कितना कर देगा, पाँच काम कर देगा। जब ए पाँच सी आठ, यानी आठ पाँच तेरह काम हो गया, तो बी कितना हो जाएगा, टोटल उन्नीस काम था तो छः काम हो जाएगा, यानी तो पाँच अनुपात छः अनुपात आठ, इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो समझेंगे अगर टोटल काम उन्नीस था तो ए प्लस बी अगर ग्यारह काम किया, ग्यारह काम, तो सी आठ काम कर देगा। अगर बी प्लस सी चौदह काम किया तो ए पाँच काम कर देगा। टोटल उन्नीस था, पाँच ये आठ ये, यानी आठ पाँच तेरह काम, तो बाकी जो बचा छः काम वो बी कर देगा, तो पाँच छः आठ उसके काम का अनुपात आ गया। अब नेक्स्ट आते हैं, एक धारा की चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी धारा को जो चाल है वो पाँच किलोमीटर पर आवर है। धारा के विपरीत एक मोटर बोट धारा के विपरीत दस किलोमीटर जाने में और वापस आरंभिक बिंदु पर आने में पचास मिनट का समय लेती है। तो शांत जल में मोटर बोट की गति कितनी होगी? तो हम मोटर का जो गति है उसको एक्स मान लेते हैं, मोटर का गति एक्स। अगर विपरीत दिशा में दस किलोमीटर गया तो दस किलोमीटर जाने में उसको कितना समय लगेगा? समय बराबर दूरी बट्टा चाल, दूरी दस और चाल दोनों का क्या हो जाएगा, घट जाएगा, क्योंकि विपरीत दिशा में जा रहा है तो चाल घट जाएगा। अगर फिर वापस आएगा तो इसका मतलब धारा के साथ अब आएगा, क्योंकि धारा के विपरीत गया तो आते वक्त धारा उसको साथ देगा, और धारा के साथ आएगा तब उसको कितना समय लगेगा, दस बटा एक्स प्लस फाइव, यानी दूरी दस और चाल जो होगा वो जुट जाएगा, यानी इतना समय मिले लगेगा। और दोनों समय मिलकर कितना देर लग रहा है, पचास मिनट। ये किलोमीटर प्रति आवर में है तो इसको भी घंटा में बदलेंगे तो साठ से डिवाइड करना पड़ेगा। अगर अब इस इक्वेशन को अगर हम सॉल्व करेंगे, इस इक्वेशन को, तो ये द्विघात समीकरण में चल जाएगा, क्योंकि x plus five into x minus five यानी ये द्विघात समीकरण में चला जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को नहीं सॉल्व करके ऑप्शन ले लेंगे।
तो हम ऑप्शन में छब्बीस और अट्ठाईस को पहले कैंसिल कर देते हैं, क्योंकि ये फिर कैलकुलेशन ज़्यादा टफ कर देगा। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक्स के बदले में बीस ले लेते हैं। पहला काम क्या किया, एक्स के बदले में बीस। अगर एक्स के बदले में बीस लिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दस बट्टा बीस माइनस पाँच पंद्रह प्लस दस बट्टा बीस प्लस पाँच पच्चीस। इसका कैलकुलेशन कितना आ जाएगा, पाँच से दो बार में, पाँच से तीन बार में, पाँच से दो बार में, पाँच से पाँच बार में, यानी एलसीएम पंद्रह और पंद्रह दस और प्लस तीन दूना छः, यानी सोलह बट्टा पंद्रह। यहाँ पे सोलह बट्टा पंद्रह आया, जबकि हमें चाहिए पाँच बट्टा छः। पचास बट्टा साठ का मतलब पाँच बट्टा छः, इसका मतलब बीस नहीं होगा। तो अब हम सीधा चेक करेंगे पच्चीस को लेकर। अगर पच्चीस लेते हैं एक्स के बदले में तो दस बट्टा पच्चीस में से पाँच गया बीस, और प्लस दस बट्टा पच्चीस प्लस पाँच तीस, यानी ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, यानी एक बट्टा दो प्लस एक बट्टा तीन, यानी तीन दूना छः एल सी एम आ जाएगा, दो दो प्लस तीन यानी पाँच बट्टा छः आ गया, यानी पाँच बट्टा छः यहाँ भी है, पाँच बट्टा छः यहाँ भी है, तो जो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो हम इस तरह का जब भी द्विघात समीकरण का बात आए तो हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पे ऑप्शन ले लेंगे। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। एक व्यक्ति को एक निश्चित स्थान पर नियत समय अनुसार पहुँचना है। जब वो तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो बीस मिनट देरी लेता है और चार किलोमीटर प्रति घंटा से चलता है तो दस मिनट पहले पहुँच जाता है। तो इस इस सब टाइप के सवाल में अगर डिस्टेंस निकालना रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, एस वन गुने S two by S one minus S two और गुने समय। समय में क्या करते हैं, जब दोनों बार देरी होगा तो घटा देते हैं, और जब एक बार देरी और एक बार जल्दी पहुँचते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, उसको जोड़ देते हैं। तो पहला बार स्पीड कितना है, तीन किलोमीटर प्रति घंटा। अगला बार स्पीड कितना है, चार किलोमीटर प्रति घंटा, तीन गुने चार। यहाँ पे एस वन कितना है, तीन किलोमीटर प्रति घंटा, और एस टू कितना है, चार किलोमीटर प्रति घंटा, तीन गुने चार बता तीन चार का अंतर एक हो जाएगा, गुने समय। समय यहाँ बीस मिनट देरी हो रहा है और यहाँ दस मिनट पहले हो रहा है। तो अभी बोले हैं कि जब बीस मिनट एक बार देरी हो और एक बार पहले हो तो दोनों को जोड़ देना है, तो यानी बीस प्लस दस तीस मिनट हो रहा है। एक्चुअली ये किलोमीटर पर आवर में है, ये मिनट में है, तो हम क्या करेंगे, इसको भी आवर में बदल लेंगे, यानी घंटा में बदल लेंगे साठ से डिवाइड करके। ये जीरो से ये जीरो खत्म, तीन से ये दो बार में और दो से दो बार में, तो इसका मतलब छः किलोमीटर इसका डिस्टेंस आ गया, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आते हैं, एक आयताकार बक्से की तीनों विमा का योगफल बारह सेंटीमीटर है, यानी आयताकार बक्से में अगर तीनों विमा दे दिया गया तो इसका मतलब वो घनाभ दिया गया है। तो घनाभ के तीनों विमा यानी लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस ऊंचाई का जो योग दिया गया है वो बारह दिया गया है। कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, two into L B plus B H plus H L, ये कितना दिया गया चौरानवे। अगर हम इसको रहने देते हैं, तो उसके बाद क्या बोला है, उस बक्से के भीतर रखी जा सकने वाली किसी छड़ की अधिकतम लंबाई क्या होगा, घन, घनाभ या वर्ग, आयत। जो अधिकतम लंबाई होती है, अधिकतम लंबाई वो उसका विकर्ण हो जाता है। अधिकतम लंबाई क्या होता है, विकर्ण होता है। और घनाभ का जो विकर्ण का लंबाई होता है वो क्या होता है, under root L square plus B square plus H square, ये घनाभ का विकर्ण होता है। तो L square B square H square जब हम निकालना है तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को स्क्वायर कर देंगे। अब A plus B plus C का होल स्क्वायर को आता है A square plus B square plus C square plus two A B plus B C plus C A, यानी ए के बदले में एल, बी के बदले में बी और सी के बदले में एच, बराबर बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस। ठीक है, तो L square plus B square plus ये एच स्क्वायर हो जाएगा, प्लस एच स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा एक सौ चौवालीस। और इसका जो वैल्यू है, इस पूरा का वैल्यू चौरानवे दिया गया है, तो यानी ये चौरानवे उधर जाएगा तो माइनस चौरानवे हो जाएगा। तो L square plus B square plus H square क्या आ गया, चौरानवे में से एक सौ चौवालीस में से चौरानवे जाएगा तो साठ, सॉरी पचास, ये पचास आ गया L square B square H square. यानी हमें निकालना था विकर्ण under root L square plus B square H square, यानी अंडर रूट पचास, इसका value L square B square H H square जो पचास आ गया, यानी पचास को क्या लिखते हैं, पच्चीस गुने दो, पच्चीस का पाँच निकल जाएगा और रूट टू अंदर में रह जाएगा, यानी पाँच रूट टू इसका अधिकतम विकर्ण की लंबाई आएगा, ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट आते हैं, यदि समबहुभुज का प्रत्येक आंतरिक कोण प्रत्येक बाह्य कोण से आठ गुने से अठारह अधिक है, यानी प्रत्येक आंतरिक कोण क्या होता है, समबहुभुज में आंतरिक कोण, आंतरिक कोण एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी बट्टा एन, और बाह्य कोण क्या होता है तीन सौ साठ बट्टा एन। यानी ये जो आंतरिक कोण है किसके बराबर है, बाह्य कोण के आठ गुने से अठारह अधिक है, बाह्य कोण के आठ गुने से अठारह अधिक है ये आंतरिक कोण। तो अब हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। तो इक्वेशन को सॉल्व करने से हम पहले क्या करते हैं, अठारह कॉमन ले लेते हैं, यानी अठारह यहाँ भी ले लिए, अठारह दो छत्तीस यहाँ पे बीस हो जाएगा और अठारह से दस बार में, ठीक है। तो अब ये वाला जो है इसको इधर ले आएंगे, ये क्या हो जाएगा दस एन माइनस बीस बट्टा एन माइनस ये कितना हो गया बीस अट्ठे एक सौ साठ बट्टा एन बराबर अठारह। तो यहाँ पे अगर हम एन एन एल सी एम लेंगे तो क्या हो जाएगा दस एन माइनस माइनस बीस और माइनस एक सौ साठ यानी माइनस एक सौ अस्सी सॉरी ये अठारह काटे थे तो यहाँ पे एक बचेगा ना, यहाँ पे जब हम अठारह को काट देते तो यहाँ पे एक बचेगा, बराबर एक। अब अगर हम ये एन को इधर लेंगे यानी दस एन माइनस एक सौ अस्सी बराबर एन, और ये एन इधर आएगा यानी नाइन एन बराबर एक सौ अस्सी, तो एन बराबर कितना हो जाएगा बीस, यानी जो भुजा का संख्या आएगा वो बीस, इसका आंसर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट आते हैं, किसी त्रिभुज में अंतर्वृत्त के त्रिज्या दो दिया गया, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल छः है तो उस त्रिभुज का परिमाप है। तो किसी भी त्रिभुज में त्रिभुज में अंतर्वृत्त का जो त्रिज्या होता है, अंतर्वृत्त का जो त्रिज्या वो होता है दो गुने त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज का परिमाप, दो गुने त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज का परिमाप, अंतर्वृत्त का त्रिज्या क्या होता है, दो गुने त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज का परिमाप, जिसमें से त्रिज्या दो सेंटीमीटर दिया गया यानी दो is equal to दो गुने और त्रिभुज का क्षेत्रफल छः दिया गया है और त्रिभुज का परिमाप निकालना है। तो ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, ये दो से दो कैंसिल हो गया, तो त्रिभुज का जो परिमाप आया वो क्या आ गया, छः आ गया, यानी ये इधर आएगा तो त्रिभुज का परिमाप छः आ जाएगा, यानी उसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब नेक्स्ट आते हैं, किसी ठोस लंब वृत्ताकार बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल किसी ठोस गोले के क्षेत्रफल के बराबर है, उन दोनों की त्रिज्या एक समान है, यानी एक गोला है और एक बेलन है, इसका त्रिज्या, दोनों का त्रिज्या जो है वो आर है, तो इस दोनों का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल समान है। तो गोला गोला का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, और बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल two pi r into r plus h. गोला का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर और बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल two pi r into r plus h. तो ये आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा, ये पाई से ये पाई कैंसिल हो गया, और ये दो से ये दो बार में लग जाएगा, चार से ये चार ये दो बार में लग जाएगा। तो यहाँ से क्या होगा, दो is equal to r plus h, दो is equal to नहीं टू आर, एक आर तो यहाँ ही बचा ना, two r equal to r plus h, ये आर इधर आएगा तो आर बराबर एच, यानी जो त्रिज्या होगा वो ऊंचाई के बराबर हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, बेलन के गो बेलन और गोले के आयतन का अनुपात पूछ रहे हैं, तो बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच अनुपात गोला का आयतन four by three pi r cube, गोला का आयतन four by three pi r cube. तो यहाँ से ये पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, ये आर स्क्वायर से दो आर कैंसिल हो जाएगा और एक आर बच जाएगा, और ऊंचाई और त्रिज्या जब बराबर है तो ये हाइट ये आर कट जाएगा और ये तीन इधर आएगा तो तीन अनुपात चार, यानी इसके जो आयतन का अनुपात आएगा वो तीन अनुपात चार।
तीन अनुपात चार कोई ऑप्शन में दिया गया है। ठोस गोले के क्षेत्रफल का दो गुना है, सॉरी गोला के क्षेत्रफल का दो गुना करना था हमें, यानी दो गुना करेंगे तो यहाँ पे टू are, गोला के क्षेत्रफल का दो गुना और ये बेलन के क्षेत्रफल बराबर था, तो इसका मतलब दो दो ना चार, यानी ये चार आर होगा, चार आर, और ये आर इधर आएगा तो थ्री are, यानी एच बराबर क्या आ गया, थ्री आर आ गया। जब एच बराबर थ्री आर आया तो यहाँ पे जो एच बचा था इसके बदले हम थ्री आर लिख लेंगे, अनुपात फोर बाय थ्री आर, यहाँ पे एक आर यहाँ भी बचा था, तो ये तीन इधर आएगा तो नौ अनुपात चार, ये आर से आर अब कैंसिल हो जाएगा, नौ अनुपात चार इसका आंसर आएगा। इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। बनाते समय यहाँ पे गलती हो गया था कि जो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल था, टोटल पृष्ठीय क्षेत्रफल, वो गोले के टोटल पृष्ठीय क्षेत्रफल का दोगुना था, तो यहाँ से हमें दो से गुना करेंगे तो एच बराबर थ्री आर आएगा और ये जो रिलेशन है इस इक्वेशन में पुट कर देंगे। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। किसी लंबवृत्तीय प्रिज्म का आधार एक त्रिभुज है जिसकी भुजा नौ बारह पंद्रह सेंटीमीटर है, यानी किसी प्रिज्म का अगर भुजा नौ बारह पंद्रह सेंटीमीटर है तो इसका मतलब वो समकोण त्रिभुज होगा। ये रहा एक समकोण त्रिभुज। और प्रिज्म कैसे रहता है, सेम इसी तरह से। ये एक मिनट, जैसे ये प्रिज्म ले लिए, प्रिज्म में क्या होता है कि तीनों भुजा जैसे जैसे ऊपर एक त्रिभुज है, त्रिभुज के आकार का है, तो नीचे भी क्या होगा, त्रिभुज के आकार का ही होगा। और ये त्रिभुज के तीनों शीर्ष को हम मिला देंगे तो ये क्या बन जाएगा, प्रिज्म बन जाएगा। इस प्रिज्म का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। जो प्रिज्म का क्षेत्रफल होता है, संपूर्ण क्षेत्रफल, वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो सिचुएशन दिया गया है, यहाँ पे कोई फार्मूला नहीं बन पाएगा, जिस यहाँ पे हमें प्रोसेस से ही बनाना पड़ेगा। उसके भुजा का जो लंबाई दिया गया नौ बारह पंद्रह है, ये पंद्रह ले लेते हैं, ये नौ, ये बारह और ये पंद्रह है। इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो सबसे पहले आते हैं, देखिए अगर ये वाला भाग लेते हैं और इसकी ऊंचाई कितना दिया गया, पाँच सेंटीमीटर, ये जो ऊंचाई है वो पाँच सेंटीमीटर दिया गया, ये पूरा ऊंचाई यानी ये वाला जो ऊंचाई है वो पाँच सेंटीमीटर दिया गया है। अगर हम ये वाला भाग देखें, ये जो ब्लैक वाला भाग देखें, ये ब्लैक वाला भाग, ये ब्लैक वाला भाग, ये एक आयत के आकार का हो जाएगा। आयत जिसका लंबाई नौ सेंटीमीटर है और चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर है, यानी इसका जो क्षेत्रफल होगा नौ पंचे पैंतालीस सेंटीमीटर हो जाएगा, ये आयत वाला भाग का। अब आते हैं दूसरा, ये रेड वाला भाग देखें, ये रेड वाला, ये भी एक आयत के आकार का हो जाएगा जिसका लंबाई बारह सेंटीमीटर है और चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर है, तो यानी इसका क्षेत्रफल हो जाएगा बारह गुने पाँच, यानी इसका क्षेत्रफल था नौ गुने पाँच और इसका क्षेत्रफल हो जाएगा बारह गुने पाँच, यानी ये वाला क्षेत्रफल निकल गया। अब ये ब्लू वाला देखें, अगर ये सामने वाला, ये सामने से ये सामने से इस, इसमें ये जो लंबाई है पंद्रह सेंटीमीटर है और चौड़ाई जो है पाँच सेंटीमीटर है, यानी इस आयत का जो क्षेत्रफल होगा कितना हो जाएगा, पाँच गुने पंद्रह। अब हमारे पास ये तीनों सा तीनों साइड का, यानी एक ये साइड हो गया और एक काला वाला साइड हो गया था और एक ये रेड वाला साइड हो गया था, तो ये तीनों साइड का क्षेत्रफल आ गया। संपूर्ण क्षेत्रफल में क्या होता है कि ऊपर का क्षेत्रफल और नीचे का क्षेत्रफल दोनों ऐड किया जाता है। कहने का मतलब है अगर पृष्ठीय क्षेत्रफल बोलता तो बस इतना मेरा आंसर हो जाता, लेकिन संपूर्ण क्षेत्रफल बोला जा रहा है तो संपूर्ण क्षेत्रफल में क्या होता है, ऊपर और नीचे दोनों का एरिया ऐड हो जाता है। तो ऊपर क्या है, एक त्रिभुज के आकार का है, ये ब्लू वाला जो लाइन है ये एक त्रिभुज के आकार का है। इसका क्षेत्रफल क्या होगा, एक बट्टा दो गुने आधार नौ गुने ऊंचाई बारह, पंद्रह सेंटीमीटर तो कर्ण हो जाएगा। ये नौ बारह पंद्रह सेंटीमीटर का जब लंबाई था तो इसका क्षेत्रफल एक बट्टा दो गुने नौ गुने बारह, ये ऊपर का एरिया, और सेम अगर इसको हम दो से गुना कर देंगे तो नीचे का भी एरिया आ जाएगा। ये दोनों का अगर हम ऐड कर देंगे तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा। तो यहाँ दो से दो कट गया। अब यहाँ अगर कैलकुलेशन करें तो नौ पंचे पैंतालीस प्लस बारह पंचे साठ प्लस पंद्रह पंचे पचहत्तर प्लस ये एक सौ आठ, तो कितना हो जाएगा, इकाई स्थान पे आठ एक ही ऑप्शन में दिया गया वो सी, तो इसका जो आंसर होगा वो दो सौ अट्ठासी सेंटीमीटर। इकाई स्थान जोड़े तो पाँच प्लस पाँच दस आठ अठारह, तो इकाई स्थान पे आठ एक ही ऑप्शन में है तो इसका आंसर जो होगा वो सी हो जाएगा। तो जो प्रिज्म का क्षेत्रफल होता है वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है। अब नेक्स्ट आते हैं, ए बट्टा बी और इसके व्युत्क्रम का योग जो है एक है, यानी ए बट्टा बी और इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, बी बट्टा ए। इसका जो योग दिया गया वो एक दिया गया है। अगर हम यहाँ से देखें तो A square plus B square बट्टा ए बी बराबर एक, तो यहाँ से क्या आ गया, A square plus B square किसके बराबर आ गया, ए बी के बराबर आ गया। ये रिलेशन आ गया। ये ए बी उधर जाएगा तो क्या निकालना हमें, A cube plus B cube निकालना था। तो A cube plus B cube का क्या फार्मूला होता है, A plus B into A square plus B square minus A B. तो ये क्या आ जाएगा, ए प्लस बी तो रहेगा ही, और A square plus B square के बदले में क्या आ जा रहा है, ए बी आ जा रहा है, यानी इसके बदले हम ए बी लिख सकते हैं, A B minus A B, यानी ये जीरो होगा तो जीरो गुना समथिंग क्या होता है, जीरो होता है, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, X square plus Y square plus one by X square plus one by Y square चार दिया गया है। तो हम यहाँ से एक चीज़ अनुमान लगा सकते हैं, एक्स और वाई जो है वो एक होगा, एक्स वाई एक, तभी तो एक प्लस एक दो एक तीन एक चार, तो एक्स वाई जब एक आ गया तो एक्स स्क्वायर यानी एक प्लस वाई स्क्वायर यानी एक, यानी एक प्लस एक कितना हो जाएगा दो, ऑप्शन नंबर ए।
अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, एक्स स्क्वायर बराबर वाई जेड, वाई स्क्वायर बराबर जेड एक्स और जेड स्क्वायर बराबर एक्स वाई। यानी जब एक्स वाई जेड तीनों का जो स्ट्रक्चर होता है वो सेम दिखे तो उस सवाल को हम क्या करेंगे, सिमिलरिटी से बना लेंगे। सिमिलरिटी बोले तो यानी तीनों एक्स वाई जेड को क्या करना है, बराबर कर देना है, यानी एक्स बराबर वाई बराबर जेड कर देना है। अगर एक्स वाई जेड बराबर है तो यानी एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे वाई प्लस जेड दिया गया है, एक्स स्क्वायर बराबर वाई प्लस जेड दिया गया है ना, तो एक्स स्क्वायर बराबर वाई को भी हम एक्स के बराबर कर लेते हैं क्योंकि एक्स वाई जेड बराबर है, और जेड को भी एक्स के बराबर कर लेते हैं तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या आ गया, दो एक्स, तो ये स्क्वायर से एक एक्स कट जाएगा तो एक्स बराबर क्या आ गया, दो आ गया। जब एक्स बराबर दो आ गया तो हमारे पास वाई बराबर भी दो हो जाएगा और जेड बराबर भी दो हो जाएगा क्योंकि एक्स वाई जेड तीनों तो बराबर हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक बट्टा दो प्लस एक यानी एक बट्टा तीन प्लस एक बट्टा तीन प्लस एक बट्टा तीन, तो कितना हो जाएगा, तीन बट्टा तीन यानी एक, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो जब भी एक्स वाई जेड का स्ट्रक्चर सेम दिखे तो उसको सिमिलरिटी से एक्स वाई जेड तीनों को बराबर कर देना है और इस सवाल को सॉल्व कर लेना है। नेक्स्ट आते हैं, कहीं भी अगर x plus one by x बराबर रूट थ्री देखें तो कुछ नहीं करना है, दो दो का जो अंतर होगा वो जीरो हो जाएगा, यानी ये दोनों जीरो हो जाएगा और ये दोनों जीरो हो जाएगा, तो जीरो प्लस जीरो जीरो। अगर कोई और चीज़ ऐड रहता है, जैसे एक एक और ऐड रहता तो ये इसका जो आंसर होता वो एक हो जाता है। तो कहीं भी अगर x plus one by x बराबर रूट थ्री दिखे तो दो दो का अंतर, दो दो का जो पेयर होता है वो जीरो बन जाएगा। कैसे बनेगा वो देख लेते हैं। जब x plus one by x बराबर रूट थ्री होता है तो x cube plus one by x cube जो होता है वो जीरो हो जाता है। X cube plus one by x cube क्या होता है, जीरो हो जाता है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं एक्स पावर छः प्लस वन, यानी ये दोनों मल्टीप्लाई होगा और प्लस वन बटा एक्स क्यूब बराबर जीरो, यानी एक्स के पावर छः प्लस वन बराबर क्या आ गया, जीरो आ गया, यानी ये उधर मल्टीप्लाई होगा तो जीरो आ गया। अगर इस दोनों में हम एक्स के पावर बारह कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, एक्स पावर छः प्लस वन बच जाएगा, प्लस एक्स पावर छः प्लस वन दिया गया है, ये जब जीरो आ गया और इसको जीरो से गुना करेंगे तो जीरो, अब प्लस ये तो जीरो था ही, यानी जीरो प्लस जीरो जीरो, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। जैसे इस सवाल में A square plus B square दो दिया गया है, A square plus B square अगर दो दिया गया है तो हम ए के बदले में एक और बी के बदले में एक रख सकते हैं, एक प्लस एक दो हो जाएगा। उसी तरह से अगर C square plus D square बराबर एक दिया गया है तो हम क्या करते हैं, सी के बदले में एक रख लेते हैं और डी के बदले में जीरो रख देंगे, तो भी तो एक का स्क्वायर एक प्लस जीरो एक हो जाएगा।
तो हमें क्या निकालना है, A D minus B C, यानी ए को डी से गुना करेंगे तो जीरो माइनस बी सी, यानी बी एक और सी एक, यानी एक गुने एक एक, यानी जीरो माइनस एक का square plus A C minus B D का स्क्वायर है यहाँ पे, A C minus B D, यानी एक बदले में एक और सी के बदले में एक, एक गुने एक यानी एक एक और बी एक और डी जीरो, यानी एक को जीरो से गुना करेंगे तो जीरो, इसका स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर एक और प्लस एक का स्क्वायर एक, यानी एक प्लस एक दो, यानी इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यदि किसी त्रिभुज ए बी सी की दो माध्यिका ए डी बी ई समकोण जी पर काटती है, जैसे कोई त्रिभुज ले लेते हैं ये ए बी सी में, जिसमें क्या कहता है ए डी और ए डी और बी ई, ये बी ई ये एक दूसरे को समकोण पे जी पे काटता है, यानी ये जी नाइन्टी डिग्री पे काट रहा है, ये ए डी और बी ई। अब क्या होगा कि उसमें ए डी का लंबाई नौ सेंटीमीटर दिया गया है, तो जे जब कोई माध्यिका किसी बिंदु पर काटती है तो वो माध्यिका दो अनुपात एक में विभाजित हो जाती है। कहने का मतलब अगर शीर्ष से उस मा-, माध्यिका कट कटान बिंदु का दूरी अगर दो होगा तो उस कटान बिंदु से जो भुजा का जो दूरी होगा वो एक हो जाएगा। उसी तरह से ये भी दो अनुपात एक में विभाजित होगा। ठीक है, अगर ए डी नौ सेंटीमीटर यानी ये पूरा लंबाई नौ सेंटीमीटर, यानी दो एक तीन का वैल्यू नौ सेंटीमीटर, तो एक का वैल्यू तीन सेंटीमीटर, तो ये दो का वैल्यू छः सेंटीमीटर और ये एक का वैल्यू तीन सेंटीमीटर, इसका मतलब ये जो बी डी आया डी जी वो तीन सेंटीमीटर आ गया। सेम उसी तरीक़ा से ये बी ई का लंबाई छः सेंटीमीटर दिया गया, यानी दो एक तीन, तीन का वैल्यू छः सेंटीमीटर तो एक का वैल्यू दो सेंटीमीटर, तो ये दो का वैल्यू चार सेंटीमीटर और ये एक का वैल्यू दो सेंटीमीटर, यानी ये चार सेंटीमीटर दिया गया है। तो बी डी की लंबाई पूछ रहा है, ये बी डी की लंबाई, तो जो त्रिभुज ये B G B G D ये जो त्रिभुज बनेगा ये एक समकोण त्रिभुज है, ये 90 डिग्री दिया गया है, जिसमें से ये तीन सेंटीमीटर और ये चार सेंटीमीटर, तो तीन चार पाँच का ट्रिपलेट होता है, तो ये पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई चौदह रूट तीन है, तो उसके अंतर्वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करें। जिसे एक समबाहु त्रिभुज हम बना लेते हैं। समबाहु त्रिभुज का जो ऊंचाई होता है हाइट, वो एच बराबर होता है रूट थ्री बाई टू गुने भुजा। हाइट क्या होता है रूट थ्री बाई टू गुने भुजा। अगर हम इसका कोई केंद्र मानते हैं, अंत केंद्र मानते हैं, जो ये केंद्र होता है वो क्या करता है दो अनुपात एक में विभाजित करता है। अगर अंतर्वृत्त का त्रिज्या बोले, अंतर्वृत्त का त्रिज्या, अंतर्वृत्त वृत्त का त्रिज्या, तो ये पूरे हाइट का, ये पूरे हाइट का एक तिहाई भाग होगा, यानी इस बिंदु से यहाँ तक की जो होगा वो एक ही तिहाई होगा। दो अनुपात एक में है तो टोटल लंबाई तीन और तीन में से एक भाग ये है, तो यानी एक तिहाई होगा। यानी अंतर्वृत्त का जो त्रिज्या होता है पूरा हाइट कितना है, रूट थ्री बाई टू गुने ए, और इसका एक तिहाई होगा। तो ये रूट थ्री से इसको काटेंगे तो रूट थ्री आ जाएगा, यानी one by two root three A, यानी अंतर्वृत्त का त्रिज्या one by two root three A. ये फार्मूला आपको हर जगह मिल जाएगा। अगर परिवृत्त का त्रिज्या बोलें, परिवृत्त का त्रिज्या, तो ये क्या होगा कि ये परिवृत्त का त्रिज्या होगा ऊपर वाला भाग, ये ऊपर वाला जो भाग है, जैसे बाहर से अगर हम वृत्त बनाएंगे उस वृत्त के लिए ये ऊपर वाला भाग त्रिज्या होगा, और ये जो भाग है पूरे ऊंचाई का दो बट्टा तीन भाग है, पूरा ऊंचाई तीन, उसमें से दो बट्टा तीन भाग है। अब पूरा ऊंचाई कितना होता है, रूट थ्री बाई टू गुने ए, और इसका दो बट्टा तीन भाग ये हो जाएगा परिवृत्त का त्रिज्या, तो ये दो से दो कट जाएगा और ये रूट थ्री से रूट थ्री, यानी one by root three A परिवृत्त का त्रिज्या होता है। ये आपको हर बुक में हर जगह मिल जाएगा। ठीक है, तो हमें अंतर्वृत्त के क्षेत्रफल से मतलब है, तो अंतर्वृत्त का जो त्रिज्या होता है one by two root three है, यानी one by two root three और एक बदले में चौदह रूट थ्री, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, दो से ये सात बार में, यानी जो त्रिज्या आ गया वो सात सेंटीमीटर आ गया। जब त्रिज्या सात सेंटीमीटर वृत्त का, तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, पाई के बदले में बाईस बट्टा सात और आर स्क्वायर यानी सात गुने सात, सात सात कट जाएगा तो एक सौ चौवन सेंटीमीटर इसका आंसर आ जाएगा, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो जो इसका क्षेत्रफल आएगा एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नीचे दी गई दस सेंटीमीटर व्यास वाले तीन वृत्त एक रबर बैंड से जोड़ा गया, यानी ये रबर बैंड से इस तीनों वृत्त को जोड़ा गया है। तो खींचे हुए रबर बैंड की लंबाई कितना सेंटीमीटर है? जैसे दस सेंटीमीटर व्यास वाले तीन वृत्त हैं, ये तीन वृत्त हो गए, पहला वृत्त, दूसरा वृत्त, तीसरा वृत्त। इस वृत्त को एक रबर बैंड से जोड़ा गया, यानी ये एक रबर बैंड हो गया, इसके चारों ओर रबर बैंड लगा दिया गया, ये एक रबर बैंड से जोड़ दिया गया, ये इस तरह से एक रबर बैंड से जोड़ दिया गया, ठीक है, चारों ओर से। तो ये रबर बैंड का लंबाई निकालना है। अब इसमें से हम कुछ चीज़ जानते हैं। अगर हम इसको मिला दें, फिर इसको भी मिला दें, फिर इसको भी मिला दें, उसके बाद फिर इसको मिला दें, इसको मिला दें, और फिर इसको भी मिला देते हैं, इसको भी मिला देते हैं, फिर इसको भी मिला देते हैं और इसको भी मिला देते हैं। ये हो गया। अब आते हैं रबर बैंड का लंबाई कैसे निकालेंगे। जैसे जब तीनों जब तीनों दस सेंटीमीटर का था तो त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर ये हो जाएगा, पाँच सेंटीमीटर ये हो जाएगा, पाँच ये, पाँच ये, पाँच ये, पाँच ये। तो इसका मतलब ये लंबाई दस, ये लंबाई भी दस और ये लंबाई भी दस, यानी टोटल दस दस सेंटीमीटर है। इसका मतलब ये समबाहु त्रिभुज होगा और समबाहु त्रिभुज में तीनों कोण कितना डिग्री का होता है, साठ डिग्री का होता है। यानी ये साठ डिग्री, ये भी साठ डिग्री और ये भी साठ डिग्री हो जाएगा। ठीक है। अब एक चीज़ और जानते हैं, जैसे कभी भी अगर दो वृत्त अगर दो वृत्त स्पर्श कर रहा हो एक दूसरे को, समान त्रिज्या का वृत्त अगर स्पर्श कर रहा हो एक दूसरे को, तो जो इसके स्पर्श रेखा की जो लंबाई होगी, ये लंबाई स्पर्श रेखा की, वो क्या होगी, वृत्त दोनों त्रिज्याओं के बीच के दूरी के बराबर हो जाएगी। यानी इस दोनों त्रिज्या के बीच का जो दूरी होगा वही इस स्पर्श रेखा की लंबाई हो जाएगी। तो ये अगर 10 सेंटीमीटर है तो ये स्पर्श रेखा की लंबाई भी 10 सेंटीमीटर होगी यहाँ से यहाँ तक का, और ये लंबाई भी 10 सेंटीमीटर हो जाएगी, और ये लंबाई भी 10 सेंटीमीटर का हो जाएगी। केवल इतना ही दूर का, जितना दूर येलो कलर है उतना ही दूर 10-10 सेंटीमीटर का होगा। ठीक है, क्योंकि ये जो है ये एक आयत बन जाता है। आयत इसलिए बनता है क्योंकि ये 90 डिग्री हो जाता है, क्योंकि स्पर्श रेखा पर केंद्र द्वारा 90 डिग्री कोण बनता है, ये भी 90 डिग्री कोण बन जाता है। जब दो 90 डिग्री कोण बन गए तो ये भी 90, ये भी 90 हो जाता है, तो आयत बन जाता है। तो अगर हम इसको 90 मानेंगे और ये भी 90 होगा तो वृत्त के केंद्र पर टोटल 360 डिग्री कोण बनेगा, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी प्लस साठ कितना होगा, 240, बाकी बच गया 120, यानी ये जो बाहर वाला कोण होगा वो कितना डिग्री का हो जाएगा, 120 डिग्री का हो जाएगा, ये 120 डिग्री का हो जाएगा, और ये भी 120 डिग्री उसी तरह हो जाएगा, और ये भी 120 डिग्री हो जाएगा। अगर हम तीनों तिर्यकखंड को एक साथ देखें, ये तिर्यकखंड, ये तिर्यकखंड और ये तिर्यकखंड, ये तीनों तिर्यकखंड को एक साथ देखें तो टोटल मिला के वो 360 डिग्री कोण बना रही है। अगर 360 डिग्री कोण बना रही है तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ये तीनों तिर्यकखंड मिलकर एक वृत्त बन जाएगा, यानी ये लंबाई जो तीनों लंबाई मिल जाएगा तो ये एक वृत्त बन जाएगा, और जिसका त्रिज्या कितना होगा, 5 सेंटीमीटर का होगा। तो इस वृत्त का जो क्षेत्रफल होगा, ये जो 5 सेंटीमीटर वाले वृत्त का क्षेत्रफल नहीं निकालना है, परिमाप निकालना है, क्योंकि हमें लंबाई से मतलब है, क्षेत्रफल से नहीं मतलब है। तो इस वृत्त का जो परिमाप होगा, ये जो रेड कलर यानी बाहर वाला जो रेड कलर है उस वृत्त का परिमाप बोले, ये तीनों मिलकर एक वृत्त बना देगा, क्योंकि तीनों का जो त्रिज्यखंड है वो 120 प्लस 120 प्लस 120 यानी 360 डिग्री कोण बना रही है। तो जब 360 डिग्री कोण बना देगी तो इसका मतलब वो तीनों मिलकर एक वृत्त बना देगी, कंप्लीट वृत्त। और वृत्त का जो परिमाप होता है वो टू पाई आर, यानी दो गुने पाई के बदले में पाई रहने देते क्योंकि हर ऑप्शन में पाई दिया गया है। और आर के बदले में कितना है पाँच, यानी इसका जो व्यास था वो दस सेंटीमीटर था, तो त्रिज्या पाँच यानी दस पाई ये लंबाई आ जाएगा। यानी रेड कलर वाला जो था वो दस पाई का हो गया, और येलो कलर वाला, येलो कलर से जो दिया गया है वो दस यहाँ, दस यहाँ और दस यहाँ, तो तीस ये हो जाएगा, तीस लंबाई, और दस पाई लंबाई ये हो जाएगा। यानी टोटल जो परिमाप आएगा, टोटल रबर का लंबाई तीस येलो कलर वाला और दस पाई रेड कलर वाला, तो यानी तीस प्लस दस पाई, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। तो आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। जो लोग अभी तक चैनल ग्रुप नहीं ज्वाइन किए, टेलीग्राम चैनल ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे, और Facebook group का भी लिंक वीडियो में मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो आज के लिए इतना ही, और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you, bye bye.